तो ऑलराइट गाइस, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं what is include and what is require statement basically PHP के अंदर, ठीक है। और हमारी पीएचपी की सीरीज अभी कंटिन्यू चल ही रही है, काफ़ी वीडियोस के अंदर आने बाकी हैं, बेसिकली पेंडिंग के अंदर है। और मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि मैं आप लोगों के लिए सिंपली एक चैट एप्लीकेशन को बना रहा हूँ, तो ये चीज़ें आप लोगों को काफ़ी वहाँ पे काम आने वाले हैं। Include, require, include once, require once, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, किस तरीके से काम में हम लोग इसका यूज़ कर सकते हैं और एक्चुअल रियल लाइफ के अंदर कैसे कर सकते हैं। बेसिकली थ्योरेटिकल नहीं, एक बार पढ़ने से काम नहीं होता है, ठीक है। हमको सिंपली चीज़ों को समझना पड़ेगा डीपली जाके। तो इसीलिए मैं सबसे पहले आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि अभी तक आप लोगों ने सिंपली चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग कर लें, और बिल्कुल फ्री सब्सक्रिप्शन है यार, आप लोग को बेसिकली पैसे वाली कोई टेंशन ही नहीं है, ठीक है। तो बिल्कुल फ्री कर लें, ठीक है। और बेसिकली मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि एक आप लोगों के लिए मैं सिंपली डेमो रखा है और उस डेमो की हेल्प से हम लोग बात कर रहे होंगे what is include and what is require statement. बिना टाइम वेस्ट किए बात करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे टाइप करूँगा एक यूआरएल। यूआरएल कहाँ से आएगा, मैं सिंपली स्टूडियो कोड को यहाँ पे ओपन करता हूँ और मैं यहाँ पे ये जो इंडेक्स डॉट पी एच पी नामक फाइल है इस पर मैं सिंपली चलता हूँ। आप लोग कॉपी पाथ कर लें, ये कोड को देख के आप लोग सिंपली डरे मत, बिल्कुल डरना नहीं है, ठीक है। आप लोग इसमें कुछ ज़्यादा नहीं है, मैं आपको हर एक चीज़ यहाँ पे एक्सप्लेन कर दूंगा अभी ब्रीफली, ठीक है। मैं सबसे पहले यहाँ पे ओपन करता हूँ मेरा गूगल क्रोम, यहाँ पे जाके मैं सिंपली पेस्ट करता हूँ, एस टी डॉक्स तक मैं रिमूव करता हूँ और मैं यहाँ पे सिंपली टाइप करूँगा लोकल होस्ट। आप लोग मेक श्योर कर लें कि आपका जो xampp है उसके अंदर जो अपाचे मॉड्यूल है स्टार्ट होना चाहिए, नहीं तो ये सिंपली काम नहीं करेगा, ठीक है। एंटर मारें और आपके सिंपली एक डेमो दिखाई देगा, एक सिंपली वेबसाइट का डेमो दिखाई देगा ऑब्वियसली। और ये वेबसाइट का डेमो क्या है और किस तरीके से काम कर रहा है अभी हम लोग इसके आएंगे, लेकिन इसका इंक्लूड एंड रिक्वायर से क्या लेना देना अभी हम लोग उसके बारे में भी आएंगे। देखो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि आप लोग को देखो ये सिंपली कुछ कंटेंट लिखा गया है यहाँ पे और यहाँ पे कुछ हमारा मेनू नेविगेशन दिखा दिया गया है और जिसमें होम, अबाउट, सर्विस नाम के कुछ बटन्स, चार बटन्स हैं और ये कुछ कंटेंट है। यहाँ पे सिंपली फुटर है, फुटर मुझे सेम रखना है और ये जो कंटेंट है ना सिंपली ये जो कंटेंट है यहाँ पे ये भी मुझे सेम रखना है, मुझे चेंज करना है सिंपली। क्या अगर मैं अबाउट पे क्लिक करूँ तो इस होम की जगह आ जाए सिंपली अबाउट और सिंपली ये this is the about page आ जाए लिख के, ठीक है। सर्विस पे क्लिक करूँ तो this is the service page आ जाए, कॉन्टैक्ट पे क्लिक करूँ होता है क्या, चलो देखते हैं। अबाउट में मैंने क्लिक किया तो ये देखो this is the about page आ चुका है। सर्विस पे मैं सिंपली क्लिक करूँगा this is the service page आ चुका है। एंड कॉन्टैक्ट पे मैं सिंपली क्लिक करता हूँ तो यार सिंपली आप लोगों को पता है क्या आने वाला, कॉन्टैक्ट पेज आ चुका है। क्या चेंज हुआ, चेंज हुआ ओनली ये सेंटेंस, ठीक है। तो बेसिकली ये सेंटेंस चेंज हुआ तो आप लोग मुझे ये बताओ कि अगर मैं इस कोड को क्यों ना मैं सिंपली ये कोड सेम रखूं हर फाइल के अंदर, बेसिकली पेज तो रील हो, रीलोड हो ही रहा ना मेरा, अगर क्यों ना मैं इस फाइल को यहाँ पे सेम रखूँ इस, लेकिन मैं सिंपली उस फाइल के सेम रखने के बाद में जो मेरा होम है, मान लो कि मुझे सिंपली क्या है कि ऐसा है, देखो मैं आप लोगों को बताता हूँ, मुझे ओनली ये चेंज करना है और बाकी तो सेम ही है ना हर एक फाइल के अंदर। तो मैं क्या करूँ, मैं एक अलग फाइल बना दूँ इन सब की, इस जो सेम है उनकी एक अलग फाइल बना दूँ, ठीक है, और जो सिंपली चेंज हो रहा है उसको हम अलग अलग फाइल के अंदर सिंपली टुकड़ों के अंदर बेसिकली तोड़ सकते हैं, ठीक है। तो कैसे कर सकते हैं, इसीलिए हम लोग यूज़ करते हैं यहाँ पे इंक्लूड एंड रिक्वायर। अभी आप लोगों को मेरी बात समझ में नहीं आई होगी, लेकिन मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले हम कोड के अंदर चलते हैं। देखो ये कोड है, थोड़ा जूम कर लेता हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है। मैं यहाँ पे व्यू पे क्लिक करके वर्ड रैप पे क्लिक कर लेता हूँ। ऑब्वियसली पहले से वर्ड रैप पे क्लिक था, सॉरी उसके लिए, एंड मैं यहाँ पे इस तरीके से कर लेता हूँ। देखो सिंपली ऐसा है कि मैंने सिंपली यहाँ पे चार फाइल है, इंडेक्स की, अबाउट की, सर्विस की, कॉन्टैक्ट की, ठीक है। तो बेसिकली देखो सबसे पहले ऊपर से लेके चलते हैं हम होम, अबाउट, सर्विस पेज। ये सिंपली मैं अगर होम पे चलता हूँ तो होम के अंदर भी simply home, about, service, contact है, मतलब तीन सिंपली क्या है, सॉरी चार सिंपली यहाँ पे क्या है, बटन है। ये सिंपली होम की फाइल है, index dot P H P home की फाइल है सिंपली, ठीक है। और देखो इसमें नेविगेशन है, ये सिंपली इस पर भी है। अगर मैं अबाउट पे चलूँ तो अबाउट के अंदर भी है, सर्विस के अंदर भी चलूँ तो सर्विस के अंदर भी है, और कॉन्टैक्ट के अंदर चलूँ तो सिंपली कॉन्टैक्ट के अंदर भी है। इसको बोलते हैं हार्ड कोडेड, जो हमको बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है। ये सिंपली आपका जो भी एप्लीकेशन है उसको स्लो कर देता है, इसको आप लोग यूज ना करें। इसकी जगह हम लोग करेंगे क्या, जो कोड बार बार रिपीट हो रहा है उसको हम लोग एक फाइल के अंदर ट्रांसफर कर देंगे और उस फाइल को हम लोग सिंपली एक्सेस करेंगे हर फाइल के अंदर यूजिंग इंक्लूड स्टेटमेंट। और कैसे कर सकते हैं बात करते हैं। देखो सबसे पहले कुछ ऐसा करते हैं, करते क्या है यहाँ पे आगे करते कुछ ऐसा है कि ये जो नेविगेशन है मैं सिंपली इसको हटा देता हूँ, ये जो नेविगेशन है इसको हम लोग हटा देते हैं। अब जैसे मैंने नेविगेशन को हटाया ऑब्वियसली तो होगा क्या यहाँ पे, होगा कुछ ऐसा कि मैं अगर होम पे जाऊँ तो मुझे ये नहीं मिलेगा यार, लेकिन ये simply about and contact service वाले पे है। मैं आपको दिखाऊंगा अगर अबाउट पे चल के तो आप लोग देखोगे मुझे इसके अंदर सिंपली मेनू मिल चुका है, ठीक है। मैं सभी पे सारों को हटा देता हूँ, ठीक है। इस तरीके से मैं पहले तो इसको कॉपी कर लेता हूँ एक बार और मैं सभी के अंदर ये चीज़ हटा देता हूँ, ठीक है। मैं सभी के अंदर ये क्या करता हूँ, इस चीज़ को हटा देता हूँ। सर्विस के अंदर भी मैं चलता हूँ, इसको हटा देता हूँ इस तरीके से, और सिंपली कॉन्टैक्ट पे मैं चलता हूँ, उसको मैं यहाँ पे हटा देता हूँ उस तरीके से परफेक्टली। अब हम करेंगे क्या, अब हम लोग सिंपली यहाँ पे जाएँ तो मुझे किसी के अंदर भी ये चीज़ नहीं मिलेगी। अबाउट के अंदर हूँ, होम के अंदर भी नहीं है, सर्विस के अंदर भी नहीं है, और आप लोग का जो कॉन्टैक्ट है उसके अंदर भी नहीं है ये चीज़, ठीक है। तो आप कैसे मान लें, या आप लोग बोलोगे भैया हम कैसे मान लें आपको, यार अभी तो मैंने सिंपली हटा के दिखाया। अब अगर मैं simply service dot P H P चलूँ तो आप लोग देखोगे सिंपली यहाँ पे लिख के आ चुका सर्विस पेज। तो बेसिकली सर्विस का मैंने सिंपली यहाँ पे आ, ये जो पेज सेव नहीं किया, अब मैं सिंपली इसको रिफ्रेश करूँगा तो ये देखो हट चुका है। अगर मैं यहाँ पे सिंपली जाऊँ कॉन्टैक्ट का पेज, तो मैं सिंपली कॉन्टैक्ट पे जाऊं तो ये देखो कॉन्टैक्ट पेज यहाँ पे लिख के आ चुका है। जो चेंजमेंट हो रहा है कंटेंट, वही मुझे कंटेंट यहाँ पे चाहिए, जो चेंजमेंट वाला। बाकी जो रिपीटेड फंक्शनलिटी है उसकी हम लोग एक अलग सेपरेटली फाइल बना के इसको रन करवा सकते हैं, ठीक है। तो मैंने सिंपली यहाँ पे नेविगेशन को मैंने क्या किया, कंप्लीटली कॉपी किया। अब मैं सिंपली यहाँ पे क्लिक करके एक नई फाइल बनाऊंगा, ठीक है। नाम लिखूंगा मैं सिंपली nav dot P H P इस तरीके से, ठीक है। और मैं सिंपली यहाँ पे पेस्ट करूंगा, इसको इस तरीके से रख दूंगा, ठीक है। सेव करूंगा, मैं रिफ्रेश करूंगा। अब जैसे मैंने यहाँ पे रिफ्रेश किया और मैंने सिंपली सेव किया, देखो कुछ नहीं आया। आना भी क्या है, हमने बताया कहाँ पे कि क्या चीज़ कहाँ पे ऐड करनी है, अभी तक हमने वो चीज़ नहीं बताई है।
तो अगर मैं index dot P H P पे चलूँ और यहाँ पे सिंपली बॉक्स के अंदर चलूँ, मैं सिंपली पी एच पी ओपन करूँगा इस तरीके से। जब हम लोग पी एच पी का स्क्रिप्ट लिखते हैं तो ऑब्वियसली हम लोग पी एच पी ओपन करते हैं, पी एच पी क्लोजिंग टैग डालते हैं और हम लोग लिखेंगे क्या, इंक्लूड। हम लोग क्या लिखेंगे, इंक्लूड। इंक्लूड का मतलब होता है एक पी एच पी की फाइल है, उस पी एच पी की फाइल के अंदर एक पी एच पी की फाइल और ऐड कर दो। इंक्लूड का मतलब है सिंपली हिंदी के अंदर शामिल कर देना, ठीक है, इतना ही मतलब होता है। रिक्वायर का मतलब भी सिंपली यही होता है कि कोई फाइल है उसको गेट कर लो कोई दूसरी फाइल के अंदर, ठीक है। तो इंक्लूड, हम इस index dot P H P file के अंदर इस हम बोल रहे हैं कि कोट के अंदर आप लोग लिखोगे, इसके अंदर आके आ गया है कि ये जो nav dot P H P है ना, इसको आप लोग शामिल कर दें। कहाँ पे शामिल कर दें, ये जो बॉक्स है इसके जस्ट नीचे। तो मैं यहाँ पे सिंपली nav dot P H P लिख देता हूँ इस तरीके से और मैं यहाँ पे सेव करता हूँ, प्रोग्राम को रन करता हूँ। और जैसे मैंने यहाँ पे सिंपली रन किया, देखो कुछ नहीं आया। कुछ क्यों नहीं आया, कुछ इसलिए नहीं आया कि index dot P H P की फाइल है, हम कहाँ पे हैं, हम कॉन्टैक्ट पेज पे हैं। आप यहाँ पे भी देख सकते हो कॉन्टैक्ट डॉट पी एच पी है। तो बेसिकली क्या करें, हम लोग यहाँ पे सिंपली चलते हैं index dot P H P मारेंगे, ऑल राइट। आप लोग देख सकते हो यहाँ पे होम अबाउट सर्विस कॉन्टैक्ट यहाँ पे ऐड होके आ चुका है। हमने क्या किया, हमने कुछ नहीं किया, हमने सिंपली इतना ही किया, इंक्लूड लिखा और बेसिकली क्या किया हमने, इंक्लूड लिख के सिंपली होम को हमने गेट कर लिया। इसका जो मेनू था हमने सिंपली गेट कर लिया परफेक्टली। अब गाइज मैं अगर ये जो कंटेंट मैंने लिखा है कंप्लीट पैराग्राफ, इस कंप्लीट पैराग्राफ को मैं कंट्रोल एक्स करूँ और मैं इस तरीके से सिंपली एक नई फाइल बना लूँ, क्योंकि ये भी तो बार बार रिपीट ही हो रहा है ना सभी के अंदर। तो मैं ऐसा करूँ, मैं यहाँ पे सिंपली इस तरीके से डालूँ पी कंटेंट, इस तरीके से, इस तरीके से एक फाइल बना ली और मैं यहाँ पे पी एच पी डाल देता हूँ और मैं यहाँ पे सिंपली इस तरीके से पेस्ट कर देता हूँ, इसको मैं सिंपली सेव कर देता हूँ सिंपली एक ब्यूटीफुल मोड के अंदर। ऑलराइट, तो सिंपली ये देखो जा चुका है यहाँ से, ये देखो बिल्कुल इम्पटी है, यहाँ पे कोई चीज़ नहीं दिखाई दे रही है। तो हम लोग करेंगे क्या, ये जो पी कंटेंट है बेसिकली कहाँ से हमने कट किया था, हमने यहाँ पे सिंपली इस एच वन के जस्ट नीचे किया था, तो हम यहाँ पे लिख देंगे पी एच पी और हम लोग यहाँ पे सिंपली पी एच पी क्लोज कर देंगे। हम लोग यहाँ पे लिख देंगे इंक्लूड और क्या लिख देंगे, कौन सी फाइल इंक्लूड करना चाहते हो, ये जो पी कंटेंट है, पी कंटेंट डॉट पी एच पी नामक फाइल है, इसको मैं इंक्लूड करना चाहता हूँ, सेव करूँगा, प्रोग्राम को रन करूँगा। तो आप लोग देखोगे इसके अंदर ये वाली फाइल यहाँ पे परफेक्टली आ चुकी है, जो कि परफेक्ट है यार। मैंने कहाँ पे कोड लिख रखा है, मैंने सिंपली इस पी कंटेंट के अंदर ये सारा प्रोग्राम लिख रखा है, लेकिन मैं सिंपली रन कर रहा हूँ index dot P H P को और मैं रिक्वायर कर रहा हूँ इसको सिंपली यहाँ पे। तो आप लोग देखोगे ऑब्वियसली ये चीज़ मुझे यहाँ पे दिखाई देगी और जो कि परफेक्ट है। और फुटर भी तो यार बार बार चेंज ही हो रहा है, तो इस फुटर की भी हम लोग सिंपली इसको कंप्लीट कट करके कंट्रोल एक्स कर लेते हैं और हम लोग सिंपली एक नई फाइल क्रिएट कर लेते हैं। लिख देते हैं सिंपली footer dot P H P और मैं यहाँ पे इस तरीके से सेव कर देता हूँ और थोड़ा इसको ब्यूटीफुल प्रेटर के अंदर कर देता हूँ। अब यहाँ पे मैं सिंपली आके P H P open and P H P close कर देता हूँ इस तरीके से और मैं यहाँ पे इंक्लूड लिख देता हूँ और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ simply footer dot P H P को इंक्लूड कर लो मेरी index dot P H P नामक फाइल है उसके अंदर। तो इस तरीके से मैं सिंपली इसको बोल रहा हूँ और ये काम कर देगा। देखो मुझे यहाँ पे सिंपली ये परफेक्टली यहाँ पे इसमें कोई जजमेंट नहीं दिखाई दे रहा है।
परफेक्टली। देखो गाइस हमको कितना कोड लिखना पड़ रहा था एक लाइन के, बेसिकली ओनली ट्वेंटी लाइन के अंदर, एक फाइल के अंदर हमने सिंपली ट्वेंटी लाइन लिखी है, कंप्लीट ये कोड हो चुका है। एक अलग सेपरेटली हमने सारी फाइल्स बना दी हैं, जो कि हमारा बेसिकली एक रन बेसिकली स्पीड से होगा, ठीक है। रन बेसिकली ओपन होगी हमारी वेबसाइट, वो स्पीड से होगी इससे, जो कि परफेक्ट है। और अब हम लोग करेंगे क्या, हम लोग सिंपली यही कोड कंप्लीटली हम लोग क्या करेंगे, हर एक कंटेंट के अंदर डाल देंगे। तो हम लोग ऐसा करेंगे, अगर मैं इसको कम्प्लीटली कंट्रोल सी करता हूँ, ठीक है, और मैं सिंपली अगर अबाउट डॉट पी एच पी पे चलूँ, इस कंप्लीट कोड को मैं सिंपली पेस्ट करके ओनली मुझे इस यहाँ पे लिख देना सिंपली अबाउट पेज, बस बात खत्म, अबाउट पेज सिंपली, ठीक है। तो हमने अबाउट पेज लिख दिया और मैं सिंपली यहाँ पे सर्विस पे चल के इसको यहाँ पे डाल के सिंपली यहाँ पे लिख देता हूँ सर्विस पेज, इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ पे सिंपली मैं कॉन्टैक्ट पे चल के यहाँ पे इसको कम्प्लीटली कट करके यहाँ पे लिख देता हूँ मैं सिंपली सर्विस पे। और राइट, मैं यहाँ पे सिंपली कॉन्टैक्ट पेज लिखना था मुझे, कॉन्टैक्ट पेज। और राइट, सेव करता हूँ मैं, और ये देखो मैंने सिंपली रन किया, मेरा काम परफेक्टली चलेगा। मैं सिंपली देखो अभी होम पे हूँ, मैं सिंपली अबाउट पे चलूँगा, अबाउट पे आ चुका हूँ मैं बिल्कुल, और कंटेंट सेम है बिल्कुल, आप लोग देख सकते हो। तो क्या हुआ, मैंने अबाउट के अबाउट के अंदर अगर आपको लेके चलूँ ना मैं, तो आप लोग इस अबाउट पेज पे के अंदर देखो कुछ है ही नहीं, सारा कंटेंट दूसरी फाइल से आ रहा है, ठीक है। तो ये एक बहुत ही अच्छी चीज़ होती है इंक्लूड, हम लोग सिंपली इसका यूज़ करेंगे जब भी हम प्रोजेक्ट बनाएंगे तो और अच्छे से हम लोग सिंपली यूज़ करेंगे। ये सिंपली एक डेमो था, और मैं अगर थ्योरेटिकल बताता आपको चीज़ ये समझ में नहीं आती, इसका मतलब सिंपली ये है, शॉर्ट के अंदर देखें तो एक पीएचपी फाइल को दूसरी पीएचपी फाइल के अंदर गेट करना ऑब्वियसली, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं करता, ठीक है। ये तो बात होती है सिंपली इंक्लूड की। अब बात करें रिक्वायर की, एक छोटे से टॉपिक के अंदर मैं आप लोगों को सिंपली समझा देता हूँ रिक्वायर क्या होता है। देखो रिक्वायर का मतलब सिंपली ये है कि यार देखो दोनों चीज़ें वैसे सेम है, इंक्लूड भी सेम है, रिक्वायर भी सेम है, दोनों ये चीज़ बेसिकली कोई दूसरी फाइल को गेट करने के लिए काम में आता है, ठीक है। तो बेसिकली रिक्वायर स्टेटमेंट का सिंपली यूज़ इतना सा है कि अगर मैं देखो सबसे पहले मान लो कि नेव डॉट, मैं सिंपली अभी होम पे चलता हूँ, यहाँ पे देखो यहाँ पे परफेक्टली होम पीएचपी मेरे सामने यहाँ पे होम पेज परफेक्टली ओपन हो रहा है। अब अगर मैं यहाँ पे आके मैं सिंपली ऐसा करूँ, मैं कैसा करूँ, मैं सिंपली ऐसा करूँ कि इस मान लो ये फाइल है ही नहीं, मान लो नेविगेशन की फाइल है ही नहीं, ठीक है। अगर मैं इस नेव को यहाँ पे गलती से नेव्स कर देता हूँ और मैं सिंपली इसको रन करता हूँ तो देखो मुझे ओनली इसी के अंदर एरर दिखाएगा कि जो इंक्लूड नेव डॉट पी एच पी है सिंपली फेल्ड है, क्योंकि ये इस डायरेक्टरी के अंदर है ही नहीं, मतलब ऐसा हो ही है ही नहीं, कोई फाइल है ही नहीं, आप लोग किसको इंक्लूड कर रहे हो इसके अंदर, तो बेसिकली उसी के अंदर ये एरर दिखाएगा, लेकिन बाकी का जो कंटेंट है वो चल जाएगा, इसमें ऐसी कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, ठीक है। लेकिन अगर अगर आप लोग सिंपली यूज़ करते हो वहाँ पर जाके रिक्वायर का, आप लोग इस इंक्लूड को हटा के ओनली लिखते हो यहाँ पे रिक्वायर इस तरीके से, और आप लोगों ने यहाँ पे रिक्वायर लिखा, सेव करोगे प्रोग्राम को, रन करोगे तो ये देखो कंप्लीट कुछ नहीं चलेगा, इसके आगे कुछ नहीं चलेगा। ये सिंपली क्या करेगा, पहले अगर ये कोड आपका सही है तभी ये सिंपली है, मतलब ये ये नहीं चलाना तो इससे आगे वाला कोड है ये भी नहीं चलेगा। रिक्वायर का सिंपली ये मतलब होता है। तो बेसिकली ज़्यादा यूज़ किया जाता है यहाँ पे इंक्लूड का, रिक्वायर का भी यूज़ किया जाता है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन यहाँ पे हम लोग यूज़ कर रहे होंगे इंक्लूड स्टेटमेंट का, जो काफ़ी ज़्यादा अपने आप में फास्ट होता है, काफ़ी ज़्यादा अपने आप में रिलायबल चीज़ होती है, तो यही चीज़ होती है। तो हम हम लोग सिंपली यहाँ पे अब देखो यार रिक्वायर मैंने यूज़ किया, अगर मैं एस को हटा दूँ तो बेसिकली चल जाएगा, इसमें कोई गुंजाइश वाली बात ही नहीं है कि नहीं चले। तो ये देखो सिंपली यहाँ पे चल चुका, परफेक्टली यह काम कर रहा है यहाँ पे सिंपली। अभी मैं सिंपली यहाँ पे आ चुका हूँ मेरे अबाउट पेज पे, मैं सिंपली सर्विस पेज पे आ चुका हूँ, कॉन्टैक्ट पेज पे आ चुका हूँ, होम पे आ चुका हूँ। बेसिकली हम लोग यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे इंक्लूड का और रिक्वायर का। होप की चीज़ें क्लियर है, मैं यहाँ पे इंक्लूड ही कर देता हूँ, आप लोग अपने हिसाब से कर लें। कल हम लोग बात करेंगे what is include once and include basically once तो हो चुका है, रिक्वायर वंस ऑब्वियसली, ठीक है। इसके बारे में हम लोग कल के वीडियो के अंदर बात कर रहे होंगे। तो होप कि यार ये वीडियो थोड़ा सा लंबा ज़रूर हो गया, लेकिन आपको बहुत सी चीज़ें सिंपली ने सिखा दी। एक फाइल को दूसरी फाइल के अंदर कैसे रिक्वायर करते हैं ये चीज़ आप लोगों ने सिखा दी। ये सिंपली आप लोग प्रोजेक्ट पे तौर क्या तौर पे आप लोग सिंपली इसको क्रिएट कर सकते हो। मैं आपको सिंपली टास्क दे रहा हूँ, आप लोग इसको बनाओगे, ठीक है, और आप लोग सिंपली इसको बना के मुझे बताओगे, दिखाओगे, ठीक है। तो ये चीज़ आपको करनी है। और बस गाइज आज इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए thank you so much, take care, bye bye.